मित्रो मेरा नाम है बिजाशंकर सिंग और मैं शेयर बजार पर ट्रेडिंग निवेश आद इपीशो पर वीडियो लेकर करके आता रहता हूं तो जिस किसी को भी शेयर मार्केट निवेश मोटिवेशन आद इपीशो पर जानकारी चाहिए वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब क कर सकते हैं तो आज मित्रो आज बुद्धवार है 27 मई है तो 26 मई को जिन शेयरों में मजबूती बनी थी और आगे चल करके मजबूती और रह सकती है आज उसी शेयरों बारे में हम चर्चा कर तो केंडली स्टिक में एक बहुत पुड़ पैटरन होता है मित्रों मुराबज मुराबजूड पैटरन उसको कहते हैं जो शेयर जहां से खुलता है मार्केट बंध होते होते सबसे उच्चतम अस्तर पर बंध होता है तो बहुत मजबूती का परचायक माने जाता है मित्रों और यह माना जाता है कि मुराबजू वाला जो शेयर होता है ट्रेणिंग पइ पर कुल नौव स्टॉक्स में मुरावजू बना है ब्रिला कार्पोरेश्चन बेयर कार्पोरेश्चन अधानी पावर अधानी पावर के पाद आएसर मोटर आएसर एमसी अक्स जेए डबी स्टील जुबिलेंट फूट टाइटन और पी इंडस्ट्री तो इने शेयरों में कौन ऐसे शेयर हैं जिसको हम ट्रेडिंग के पॉइंटेफू से खेलें दाव लगाएं तो मेरा जो अपना मानक है इस्टेंडर्ड है ट्रेडिंग का कि उसमें यह है कि वो शेयर पहले तो एनसी बेसी का होना चाहिए सभी मूविंग एवरेज के उपर होना चाहिए fundamentally strong होना चाहिए और potential उला share होना चाहिए तो इन shareों में जो मैंने share चिन्हित किये उसमें Jubilant Food Titan PI Industry इन तीन shareों को मैंने चिन्हित किया इन में से Titan जो है Moving Average के नीचे टेट कर रहा है 200 दिन के 100 दिन के लेकि Jubilant Food और PI Industry 200 दिन के Moving Average के उपर टेट कर रहे है इस प्रकार मेरा अपना मानना है मित्रों कि ट्रेडिंग के पॉइंट आफ्यू से इन दोनों सेरे उपर दाव खेला जा सकता है जैसे Jubilant Food की बात करें मित्रों कि कल जो है 1622 पे ओपन हुआ था और 1704 पे जाकर के कलोज दिया था जो की अपना उच्चतम अस्तर है कुल मिला करके 5.1 एक साथ परशेंट बढ़ा था मित्रों वालूम भी देखे तो वालूम भी बहुत अच्छा खासा रहा है मार्केट केपिलिस का 22488 करोन है यह नि लाज केप के सेग्मेंट की कमपनी देखा जाय तो और वन वीक में देखा जा तो 1309 परसेंट बढ़ा है एक महीने में 15100 दो-चार परसेंट बढ़ा है 52 एक हाई लोग देखा जा जा मित्रों तो 1973 है और 52 एक लोग देखा जा जा तो 1070 है कर रहा है 10 to 15 परशेंट के आसपास तो अब यह अपने 52 जोन में है मित्रों तो यह उमीद है कि यदि इसको सेयर को खरीदा जाता है तो यहां शेयर आने वेले समयों में ट्रेडिंग से हमों को कुछ और कुछ पैसा बना करके देखा हैं आप इती बात करें सकते हैं इसके मुविंग अबरेज बुलिश है टेकनिकल इंडिकेटर बुलिश है मुविंग अबरेज क्राश ओफर वह भी बुलिश है और दिन का 1612 है तो सभी मुवीं अब्रेस से मित्रों यह ऊपर ट्रीड कर रहा है तो मेरा अपना मानना है मित्रों कि यह शेयर को ट्रीडिंग के लेगना चाहिए और टेक्निकल जो इंडिकेटर्स होते हैं आरशाई बुलिश है मसीडी बुलिश है आरशी बुलिश है CCI बुलिश है ओवराल जो है मित्रों यह शेयर बुलिश है तो यह इसको देखना चाहिए रेसिस्टेंस एदि सपोर्ट की बात कर लेते हैं थोड़ा सा तो फिविंची अस्तर पर जो इसका रेसिस्टेंस है वो 1731 पहला है 177 ठाउन दूसरा है तो यह इस पियाई इंडेस्टी की तो पियाई इंडेस्टी जो है कल 1514 पे ओपन हुआ था 1578 पे क्लोज हुआ था जो कि उप्ता मस्तर है और 4.4 परशेंट बढ़ा है और यदि आप इसके देखें मित्रों पियाई इंडेस्टी के बारे में इसे अब मुभी है देखिए तो 200 दिन का 1381 इसके उपर है सौ दिन का 147 इसके ऊपर है पचाहत दिन का 1386 है बीस दिन का पंदराश्षोपंद रहे दस दिन का पंदराश्षोचार है यदि सभी मॐफिंगे मिस से ऊपर चला है और इसका NFL indicators देखें गे तो technical indicators में सब बुलिश है कि एक दिखा रहा है कि वह है RSI बुलिश है MACD बुलिश है ROC बुलिश है CCI बुलिश है और इसका सपोर्ट रेशिन देखेंगे तो फिबोंची का जो रेसिस्टेंस से पहला वो 1595 है दूसरा जो 1615 है तो इन दोनों लेबल को क्रास कर जाएगा मित्रों तो यह भी सेर जो है एक नई मजबूती में पहुंच चकता है प्याइए इंडस्ट्री जैसा कि हम जानते हैं मित्रों चेमिकल सेक्टर का एक दिगज कंपनी है बहुत ही बहतरीन कंपनी है और इसका मार्केट कैपिटल 21,876 करोन है देखा जातों लार्ज कैप होने के बिल्कुल करीब है लार्ज कैप मुटिकप सेग्मेंट की कंपनी हो चुकी है पी इसका 46.55 है बुक बैलू 164 है डिविडिन बहुत संदार देती है मित्रों इंडस्ट्री पी 34.62 है इपी इसका 33.92 है प्राइस तो बुक बै चुका हम इत्रों की पोट्फोलिय स्टॉक है केमिकल सेक्टर वैसे भी बहुत स्टॉंग है उसी तरह से जुबिलेंट फूड भी इदि आप उसका देखेंगे डिटेल बार्केट केप्टर 2486 करोन है लाज केप की कंपणी पी 81 है और जुबिलेंट फूड सबसे बीट ची जी रखी हुई है डुम्यों के पिज्जा की और जैसे जैसे लोगों की इंकम बढ़ती जा रही है जैसे लोगों की लाइप स्ट्राइल बदलता जा रहा है लोग पिज्जा ज्यादा खाना पसंद करते हैं तो उस हिसाब से भी यह कंपनी अच्छी है हाला कि कोरोना काल के के लिए पियाई इंडस्टी और जुविलेंट फूड तो मित्रों आप लोग जब भी ट्रेटिंग करिए खरदारी करिए खरदारी करने से पहले आप अपना सलाह अपना राय अपने जो भी फैनेंशल एक्सप्राट होता उससे लीजिएगा हमारे कहलावे पर जय हिंद जय बारत